लिए आपको इस पेस पर आना पड़ेगा इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा यह करने करने कर यहां पर देखे कि आप जो है इंस्टार्लिंग यह हो गया है यहां से आप इसके लाइसे को एकसेप करेंगे यहां से एकसित करेंगे इसके बाद यहांप को कुछ वेड कर लेना है यहां पर आपको दो दो आपशन मिल जाता है correct इंस्टॉलिंग मिल यह इनुट्फ कर अगर आप चाहते हैं कि हम 64 बीट और 30 बीट दोनों बनाए तो इसी आप बोथ चूच कर लेना चलिए हमको बनाना है 64 बीट तो हम सिंप्री यह चूच कर लेंगे इसके बाद यहां से आपको कर देना है यह वह लोकेशन पूच रहा है जब आपका यहां से लोकेशन चूच कर लें चलिए हम यहां देश्ट पर ही चूच कर लेते हैं जो आपका जो नेट है कि इतना फास चलता है उस हिसाब से यह डाउनलोडिंग होगा अगर आपका जो नेट चलेगा तो उस हिसाब से यह डाउनलोड होगा तो असब यह आपके नेट पर डिप्रेंड करता है कि आपका नेट कितना फास काम कर रहा है कि यह फाइब जीवी के आसपास में यह है यहां पर देखिए यह मेरा डाउनलोड होके आ चुका है मैं इसको डेक्सटोप पर चूच किया था अब मेडिया क्रेशन टूल का काम हुआ खातम यहां से इसको हम फिनिश करते हैं इसके बाद आपको एक सब्सक्राइब और डाउनलोड करना होगा जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इससे हम पेंड्राब को बूटेबल पेंड्राब बनाएंगे तो यहां आप इस पेज पर आएंगे आने के बद यहां पर आप डाउनल इसको आप डाउनलोड कर लेंगे 1.1 MB का है जस्ट इसको आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ सब्ट के डाउनलोड हो गया है अब आपको जरूत पड़ीगी एक पेंड्राब की जिसका साज कम से कम 8GB का होना चाहिए तो वह आप अपने लेपटॉप या आप अपने कम्पीटर से अटेच करेंगे लगाएंगे उसी को हम बूटेबल पेंड्राब बनाएंगे लगाने पेश को देख सकते हैं इसके बाद आपको यहां पर बूट चोज करना होगा इसमें हम किलेक करेंगे इसमें हम स्लग करेंगे डिस्क और आयस ओ इमेज इसके फेनल क Corona कर देंगे इसके बाद हम को यह पने इसका सङ्ट भी आप दुख सकते है कि यहां 3500 जीवी का सेज का जो इसको डेक्स्टप पे इंश्ट्izen किया थे तो आप को यहां पर जाके इसम आपको इसमें स्लेक्ट कर लेना यहांайте प्रसों सेल्क करेंगे जहां भी तरखे हुए है उसमें सफरक्र रख्ट यहां पर यहां पे मिल जाता है अगर आप यह जो एसलेक्ट करते हैं तो आप बूटबल पेंडराब में बनाएंगे उससे आप किसी भी लेफटूप रहे या कम्पूटर में आप विंडोव इंस्टाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप Windows2Go option चूझ करते हैं तो अगर आप यह जो यूज़ करते हैं तो आपको प्रेंड विंडोव बन जाएगी और विंडोव बनने के बाद आप अपने लैप्टोप में इसको यूज़ कर सकते हैं तो आप अपने laptop या computer से ड्रेक्ट आप Windows यूज कर सकते हैं चलिए हम उपर वाला option को चूज कर लेते हैं तो हम यही वाला option चूज कर लेते हैं आप यहां पर देख सकते हैं सोगाच इसी तरीके से आप अपने जो है pen drive को bootable pen drive बना सकते हैं वह भी बहुत ही आसानी से एंड फाइनली Windows 10 bootable pen drive ready हो चुकी है जिसको आप यहां पर देख सकते हैं इसको और यहां से हम college करेंगे इसकी आप कोई जरुवत नहीं है चाहे तो इसको आप delete करके हटा सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यह pen drive है और यह bootable pen drive बन चुकी है इसको आप open करके देख सकते हैं यह bootable pen drive बन चुकी है इससे आप computer या laptop में Windows 10 इंस्टॉल कर सकते हैं